फाल्गुन माहा के कृष्ण पक्ष में आने वाली अमावस्या को फाल्गुन अमावस्या कहते हैं ये दिन व्रत, पूजन, एवं तरपन का महत्वपून दिन माना गया है धार्मिक मानिताओं के अनुसार फाल्गुन अमावस्या के दिन का विशेश महत्व है इस दिन लोग पवत्र नदियों में स्नान कर जरूरत मंदों को दान करते हैं साथ ही इस दिन पितरों की शान्ती एवं पूरवजों का आशिरवाद प्राप्त करने के लिए तरपन और श्राध भी किया जाता है इस दिन नदी, जलाशय या कुंड आदी में स्नान करके सूर्य देवजी को अर्ग देने के बाद पितरों का तरपन करना चाहिए इसके बाद व्रत का संकल्प लें इस दिन पितरों की आत्मा की शान्ती के लिए उपवास करें अथवा जरूरत मंदों को दान दक्षना दें फालगुन अमावस्या के दिन शाम को पीपल के बेड के नीचे सरसों के तेल का दीपक लगाने से सुख सौभाग्य की प्राप्ती होती है इस दिन शिवमंदर में जाकर दूद, दही, शहद से शिवजी का अभिशेक करें तथा उन्हें काले तिल अर्पित करना चाहिए इस प्रकार फालगुन अमावस्या के दिन पितरों का तरपंट करने से उनका आशिरवाद प्राप्त होता है तथा जीवन में सुख सम्रधी बनी रहती है